बढ़वानी जिले के पान से मल थाना छेत्र में एक बाल अपचारी द्वारा नावालिग लड़की के साथ दुशकर्म का मामला सामने आया है तरसल 6 महीने पहले 17 वर्ष नावालिग लड़के की 16 वर्ष नावालिग लड़की से शोशल मीडिया के माध्यम से दोस्ती हो गई थी लड़की वपरीजनों की शिकायत पर पुलिस ने दुशकर्म का केस दर्च किया है पांसेमल धाना प्रभारी लखंसी बगेल ने बताया कि नावालिग लड़के के खिला आफ धारा 306 एवन पोस्को एक्ट में मामला दर्च कर लिया गया है दिना 6-7-2022 को कस्वा पांसेमल की एक नावालिक यूटी द्वारा रिपोर्ट की गई कि उसकी एक नावालिक यूवप जो कस्वा पांसेमल काई इस्टाग्राम के मांधियन से दोस्ती हो गई थी उसके बाद ही आपस में मिलने जुमने लग गए थे यह वं यूवप के द्वारा यूटी से बहा गुमाने ले जाता था तो पैसे भी मांग की जाते थे तो यूटी अपने घर से पैसे ले जाकर यूवप को देती थी और करीब यूटी द्वारा से हजार उपए यूवप को दिये गए जिससे यूवप दोनों साथ में गुमने जाते थे जब यूटी के परिजनों को इस चीज का मालूम पढ़ने पर यूटी से उँ घरवा उसकी मा से पूछने पर यूटी ने बताए कि मैंने फलाने यूवप को पैसे दिये हैं उसके परिजन यूवप के घर मांगने गए थे इस पर से दोनों में विवाद हो गया था विवाद पर से यूटी के दवारा अपने परिजनों के साथ में आना पांस यमल पर रिपोर्ट दर्ज कराई गई थी जिस पर से धारा तीन सो च्योटता यह वह पास को एक टके तहद प् कल नावालिक अप्चारी नौव यूवप को हिरासत में लेकर बाल यायले बढ़वानी पेस किया गया था जहां से उसे बाल सुदार गरहा जहबवा भिजा गया है तथा प्रक्रण अभियान उसंदान में दोस्तों न्यूस्ट्रेक लाइब के वीडियो को देखने के लिए हमारे चनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन्स पाने के लिए इस बैल आकॉन को प्रेस करें